Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि जो भी स्टूडेंट अवध यूनिवर्सिटी से है, अयोध्या यूनिवर्सिटी से है, ठीक है, और उसके लिए हम लेके आए हैं BA 1st semester के लिए, जो फर्स्ट ईयर का इसमें पेपर हो रहा है, और ये पेपर Political science का है, राजनीतिक विज्ञान जिसे बोलते हैं। ये पेपर आपका 26 मार्च को होने वाला है। तो 26 मार्च को जो आपका पेपर होने वाला है, याद रखो 26 मार्च को जो आपका पेपर होने वाला है, ठीक है, 2022 की बात करने वाला हूं, उनमें कौन-कौन से क्वेश्चन आपके पेपर बनेंगे, जिसका पेपर का नाम हो जाएगा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और भारत का संविधान। मतलब कि भारत का संविधान इसमें पेपर में पूछा जाएगा, और हमसे पूछा जाएगा कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन क्या होता है, कैसे कैसे आंदोलन चलाए गए थे भारत को राष्ट्र में, ठीक है। तो वो चीज यहाँ एक्सप्लेन आपको की जाएंगी। तो लेकिन कौन कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो बात करेंगे हम लोग। लास्ट तक वीडियो में बने रहिए, मैं आपसे वादा करता हूं कि यहां से बाहर आपसे कुछ नहीं जाएगा। और ये 85% प्लस की मैं तो वादा कर सकता हूं कि 85% प्लस यहां से आपको देखने को मिलेगा। समझ रहे हैं मेरी बात को? इस बात को ध्यान रखना है। कोई भी दिक्कत आ रही है कमेंट सेक्शन में आप जरूर पूछिएगा, मैं आपसे वादा करता हूं कि यहां से बाहर कुछ नहीं जाने वाला है। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि जो भी नोटिफिकेशन मिले आपके एग्जाम से पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं जो आपके पेपर में आ रहा है, ध्यान रखिए। अब यहां देखिए, ज्यादा क्वेश्चन नहीं दूंगा, लगभग 12 से 14 क्वेश्चन हो जाएंगे। अब एक बार आप किसी भी क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, उसको बना बना के बड़े आराम से क्वेश्चन को आप करके आएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। यदि आपका कोई भी दिक्कत आ रही है, मतलब मान लो आप क्वेश्चन आ गया और वो आपको याद नहीं है, आपको भूल रहे हो, तो उसको बना बना के करके आओ, लेकिन छोड़ के नहीं आना है, समझ रहे हो, छोड़ के नहीं आना है। चलो यहाँ देखो, पहला क्वेश्चन क्या क्या याद करना है। पहला क्वेश्चन है, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन की विशेषता क्या होती है और उसके लक्षण क्या-क्या देखने को आपको मिलते हैं। ये क्वेश्चन आप देखेंगे, समझ रहे हैं ना, कि भारतीय राजनीतिक चिंतन जो है उसकी विशेषता क्या-क्या होती है, विशेषताएं क्या है, ठीक है, और उनके लक्षण कैसे देखने को मिलते हैं, वो आप देखेंगे। वही बात की जाए दंड, आप जानते हो दंड कुछ दे रखे हैं, कुछ दंड होते हैं, दंडों के प्रकार अलग-अलग होते हैं, वो आप देखेंगे, ठीक है। उद्देश्यों की बात करें, जैसे कि भारत के यदि आईपीसी की बात करें, जो आईपीसी धारा होती है, पीसी, ठीक है, तो उसमें जो धाराएं होती हैं भारतीय दंड संहिता जिसे बोलते हैं, ठीक है, उसमें जो होती है प्लेसमेंट वाला, 5 प्रकार के दंड दिए जाते थे, ठीक है, उसको आप याद रखना। पहले 6 प्रकार के थे, एक प्रकार से हटा दिया गया था, 5 प्रकार के दंड दिए जाते हैं। यहां देखो क्या बोला गया है, यहां नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहां है मत्स्य, मत्स्य मतलब होता है मच्छी, ठीक है, तो मत्स्य न्याय क्या होता है, मत्स्य न्याय एक अलग तरीके का न्याय होता है, और धर्म क्या होता है, राजधर्म क्या होता है, राजनीतिक राज्य क्या होता है, उसके बारे में, मत्स्य न्याय के बारे में आप याद करेंगे, मत्स्य न्याय क्या होता है, ठीक है, तो ये जीवन से रिलेटेड होता है कि न्याय, उसको आप एक बार एक्सप्लेन कर लेना। धर्म क्या होता है, धर्म तो आप जानते होंगे, राजधर्म क्या होता है, राजनीतिक शास्त्र क्या होता है, आप इसकी परिभाषा पढ़ लेना, ये शॉर्ट में देखने को मिलेंगे क्वेश्चन।
और मैं वही बात बताऊं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा, भारत के राष्ट्रवाद का उदय होने का कारण क्या था, वो किस कारण से उदय हुआ था, उसका विकास कैसे हुआ, किसका, भारत में राष्ट्रवाद का विकास कैसे हुआ था, ये क्वेश्चन बनता है, समझ रहे हो। इस क्वेश्चन को नोट करो आप फटाक से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन को एक बार नोट करेंगे। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, देखो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के कारण क्या थे, कौन कौन से कारण थे जिससे भारत में राष्ट्रीय आंदोलन चलाए गए थे, उन कारणों के बारे में आपको देखना है। अब आप मैं बता दूं, यहां आपसे पूछेगा अग्रवादियों और उदारवादियों के बीच में आपसे अंतर पूछ लेता है कि उदारवादी किसे कहते हैं और अग्रवादी किसे बोलते हैं, उसके बारे में। और यहां बोला गया है देखिए अठारह सौ पिचासी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, मतलब कि अठारह सौ पिचासी में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी वो कैसे हुई थी, उसकी अवस्थाएं क्या थी, वो कौन सी नीतियों की व्याख्या की गई थी, उस नीतियों के बारे में भी आपको एक्सप्लेन करना होगा। समझ रहे हैं मेरी बात को, इसको भी आप नोट करिएगा। एक बार लॉक कर लीजिए अपने बुक नोट्स गेस्ट पेपर, जिससे भी आप पढ़ाई कर रहे हैं उस पर आप टिक लगा सकते हैं। यदि आपके पास नोट्स वगैरह नहीं है, इनके क्वेश्चनों की आप दिक्कत आ रही है, आपके बड़े बड़े नोट्स हैं, बड़े बड़े क्वेश्चन है, उसमें आप समझ नहीं पा रहे हैं, तो आप हमारे नोट्स को डाउनलोड करिए, जिसका लिंक टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम पर जाइए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। टेलीग्राम पर जाके आप सिंपल तरीके से देख सकते हैं, Paper Hacker टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं, पेपर स्पेस और हैकर, इस तरीके से करेंगे हमारा आ जाएगा। फिर हमारा हमारा नंबर आप डालेंगे, जो आप देख रहे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दे रखा है व्हाट्सएप, आप हमें मैसेज कर दीजिए, आप तक लिंक मिल जाएगा। ठीक है, इसको देखिएगा, स्वदेशी आंदोलन क्या होता है, इसकी परिभाषा आप पढ़ लीजिएगा। असहयोग आंदोलन की महात्मा गांधी की जो भूमिका रही है असहयोग आंदोलन में, उस आंदोलन के बारे में आपको एक्सप्लेन कर देना है, साथ ही साथ उसके कारणों के बारे में आपको देखना है। ठीक है, कारण क्या है ये आप देखेंगे। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलता हूं, इस क्वेश्चन को एक बार देखेंगे सभी लोग। यहां बोला कि भारत में भारत में जो सविज्ञ अवज्ञा आंदोलन चलाया गया था, ये बहुत ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको मोस्ट की संज्ञा देनी चाहिए। ठीक है, आप इसको उसका परिमाण क्या लिखना है, उसकी घटनाएं कौन कौन सी थी, उन घटनाओं के बारे में याद कर लेना। बहुत अवज्ञा आंदोलन बहुत ज्यादा पूछा जाता है। भारत छोड़ो, जो भारत छोड़ो आंदोलन चलाया गया था 1942 में, इसका कारण क्या था, कौन कौन सी उपलब्धियां थी, और भारत में विभाजन होने का मतलब भारत को बांटने का मुख्य कारण क्या था, भारत का विभाजन जो हुआ था तो भारत विभाजन होने का कारण क्या था, उस कारण को आप पढ़ लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को भी आप नोट करेंगे। ठीक है, अब यहां बोला गया है भारतीय संविधान के स्रोत क्या कौन से है, तो भारत के संविधान है उसके स्रोत क्या क्या है, या उसकी प्रस्तावना, भारत की संविधान की प्रस्तावना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसे या दूसरी भाषा में यह कह सकता है एग्जामर कि आपसे कहेगा कि भारतीय संविधान को उधार का थैला क्यों कहा जाता है। उधार का थैला मतलब हमने हमारा संविधान क्या बना है, कई देशों के संविधानों से मिलकर जो उनकी विशेषता ली गई है कि भैया मौलिक अधिकार अमेरिका के सही है, ठीक है, कर्तव्य, अब देखो हमारे संविधान कहाँ से सुधार करेंगे तो अफ्रीका, अफ्रीका से हमें संविधान संशोधन प्रणाली ली गई है। तो ऐसे जो प्रणाली है तो कई देशों के जो हमें चाहिए थे इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट चीजें हमने अलग अलग देशों से उठाई कर हमारे संविधान में रखी गई हैं। तो वही बोला गया कि भारतीय संविधान को उधार का थैला क्यों बोला जाता है, ठीक है, ये चीज है।
इसको आप एक्सप्लेन करेंगे। यहां देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को एक बार लॉक करेंगे कि भारतीय संविधान के या रूप जो संगठनात्मक है उनके लिए उनका आत्मा, इसको छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, छोड़ो इसको। यहाँ इस क्वेश्चन को देखिएगा, भारतीय जो संविधान है उसमें मौलिक अधिकार का वर्णन, मौलिक अधिकार तो आपको पता होगा आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक थे, ठीक है, आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक कौन से हैं, मौलिक अधिकार दे रखे हैं, सभी को पता है कि 5 से लेकर 11 तक क्या है, पांच से पांच से लेकर 11 तक क्या है, ये हमारी नागरिकता के बारे में दे रखा है, ये मौलिक अधिकार दे रखे हैं। और 36 से लेकर इक्यावन तक क्या है, ठीक है, और इक्यावन से लेकर एक मौलिक कर्तव्य दे रखे हैं जिसमें 10 मौलिक, ठीक है, नीति निर्देशक तत्व, समझ रहे हो ना, ये चीज सबको आपको देखना पड़ेगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ का मूल कर्तव्य क्या है, मौलिक कर्तव्य, मूल कर्तव्य को मौलिक कर्तव्य भी बोलते हैं, ठीक है, वो आप एक्सप्लेन करेंगे। नीति निर्देशक तत्व सिद्धांतों का वर्णन करो, नीति निर्देशक तत्व कौन, छत्तीस से लेकर इक्यावन तक नीति निर्देशक तत्व दिए गए। चालीस में क्या किसी को गाय फाय को नहीं कटने देंगे, अड़तालीस में ये बोला गया है, तो ये चीज है ना, पालतू जानवरों को नहीं कटने का प्रावधान दे रहा है, तो ये सब चीज आपको देखना पड़ेगा वहीं। अब यहाँ देखो इक्यावन, इक्यावन के काम में जो है ना, इक्यावन तक, छत्तीस से लेकर इक्यावन तक क्या है, नीति निर्देशक तत्वों को दिया गया है। और वही बात करूं मौलिक कर्तव्यों को क्या इक्यावन के काम में दिया गया है, भाग नंबर चार का का, ठीक है, ये चीज दिया गया है, तो अब यहाँ पर एक्सप्लेन करना होगा सारा का सारा। चलो भाग नंबर तीन में मौलिक अधिकार दिए गए हैं, नीति निर्देशक भाग नंबर चार में, भाग नंबर चार के काम में मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं। मौलिक कर्तव्य कितने हैं बताओ, कोई बताएगा? इसको आप याद करना पड़ेगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मौलिक कर्तव्य, हाँ पहले दस थे अब ग्यारह हो गए। छियासी पे संविधान संशोधन जो हुआ था, कब हुआ था? दो हज़ार दो में तब हुआ था, इसको आप याद कर लेना। यहां देखो बोला गया है कि भारतीय संविधान में जो संशोधन की प्रणाली का उल्लेख, संशोधन की प्रणाली आ गई, आर्टिकल कौन सा होता है, आर्टिकल तीन सौ अड़सठ, ठीक है, तीन सौ अड़सठ के तहत तीन सौ अड़सठ, तीन सौ अड़सठ के तहत क्या होते हैं, हम संविधान में संशोधन कर सकते हैं, ठीक है। इसके ये कहां से लिया गया है, अफ्रीका से लिया गया है। कभी कहे कि जो संशोधन प्रणाली है वो कहां से ली गई है, प्रक्रिया, संशोधन प्रक्रिया कहां से ली गई संविधान में, ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है आपसे। अति लघु त्रिकोण पूछने का तो आर्टिकल पूछेगा तीन सौ अड़सठ लगा देना, और वो पूछे कि कहां से ली गई है तो अफ्रीका से ली गई है, ठीक है। चलो यहां देखो बोला गया कि भारत में राष्ट्र राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियों की जो परीक्षण और उनका निर्वाचन के बारे में और कार्य उनकी आलोचनात्मक आपको व्याख्या करनी है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप लॉक करेंगे, ठीक है। आपातकालीन के लिए देखो भारत में जो आपातकालीन की जो शक्ति है वो तीन प्रकार की है, ठीक है, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, इसको याद कर लेना, ये होता है। वित्तीय आपातकाल तीन सौ साठ में लगता है, जो अभी तक भारत में एक भी बार नहीं लगा है, ठीक है, राष्ट्रपति शासन, और ये बहुत जरूरी है आपके लिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है।
उसके बाद में हमारा बन जाएगा देखो, ठीक है, तो उसके बाद में ये शक्ति आ जाती है कि जो भारतीय जो भारतीय प्रधानमंत्री होते हैं, प्रधानमंत्री जो होते हैं, पिछहत्तर में इनका वर्णन किया गया है आर्टिकल पिछहत्तर में। तो यहाँ देखिए, जो यहाँ देखो जो भारतीय प्रधानमंत्री है उनकी शक्तियों के बारे में, उनकी शक्ति कौन कौन सी है, उनकी शक्तियों के बारे में एक्सप्लेन करना है। और वही बात की जाए राज्यपाल की शक्ति क्या क्या है, ठीक है, राज्यपाल की शक्ति के बारे में आप देखेंगे तो उनके बारे में एक्सप्लेन करेंगे राज्यपाल के बारे में। और वही बात की जाए खिलाफत आंदोलन, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये शॉर्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है, ये शॉर्ट में पूछा जाता है कि खिलाफत, जो खिलाफत आंदोलन है वो कब चलाया गया था, क्या इसमें प्रोसेस हुआ था, उस प्रोसेस को आप पूरा याद करेंगे, ठीक है। और विधानमंडल की शक्तियां कौन कौन सी है, उनके कार्य क्या से, विधानमंडल की शक्ति, विधानमंडल की बात करें तो यहाँ देखो विधान परिषद, विधानसभा, और विधानसभा के बाद राज्यसभा, लोकसभा। अब उनको देखो राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति को मिलकर क्या बनता है, संसद बनता है। संसद का निर्माण किससे, तीन चीजों से मिलकर बनता है, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति से, ठीक है। तो इन तीनों को बारे में एक्सप्लेन करना होगा, तब आप संसद को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय जो राज्य व्यवस्था होती है, तो यहाँ देखो पंचायती राज्य व्यवस्था के बारे में याद कर लेना, ठीक है। और ये पूछ लेता है धर्म निरपेक्ष राज्य क्या होते हैं, धर्म विधेयक और वित्त विधेयक, दो प्रकार के विधेयक होते हैं, 110 आर्टिकल 117 में होते हैं, ठीक है, धन विधेयक और वित्त विधेयक 100 110 आर्टिकल और 170 आर्टिकल के अंतर्गत रखे गए इन दोनों को। इन दोनों को अच्छे तरीके से आप याद कर लेना, कब धन विधेयक वित्त विधेयक में चेंज हो जाता है, ठीक है। तो पहले राज्यसभा में पेश किया जाता है, फिर लोकसभा में, फिर राष्ट्रपति के पास पहुंचता है, फिर राष्ट्रपति उसको ठीक है उसे मतलब वहां से कंफर्म कर देता है, उसके बाद में फिर लोकसभा में आता है, फिर राज्यसभा में आता है, फिर उसको वो क्या होता है, एक विधेयक जो होता है वो किसका निर्माण ले कर लेता है, एक अधिनियम का निर्माण कर लेता है, ठीक है। तो वो चीज हमें सब कुछ याद करना पड़ेगा, तभी अच्छे तरीके से हम उसको समझ पाएंगे। पॉलिटी बहुत अच्छी है, ये पॉलिटी पढ़ोगे तो समझ लो कि जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं वहां से आराम से आप क्लियर कर दोगे। यहाँ भारत में सर्वोच्च न्यायालय, देखो यहाँ सुप्रीम कोर्ट की बात की गई है, तो सुप्रीम कोर्ट की संरचना उनकी शक्तियों के बारे में बताना है। सुप्रीम कोर्ट की संरचना और उनकी शक्तियां कौन कौन सी है सुप्रीम कोर्ट की, ठीक है। और ये देखो इसमें देखो मौलिक अधिकार यदि कोई हनन करता है हमारे मौलिक अधिकारों का, तो हम उसमें क्या है याचिका दायर कहाँ करते हैं, सुप्रीम कोर्ट में कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में है उच्च न्यायालय, यहाँ हाई कोर्ट बोला गया है, तो हाई कोर्ट की शक्ति गठन, और यहाँ देखो शक्ति, हाई कोर्ट की शक्तियों के बारे में कौन कौन सी शक्तियां हैं, और बाकी सुप्रीम, देखो हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट से ज्यादा पावर दी गई है वैसा, ठीक है, वो आप पढ़ोगे तब समझ पाओगे। यहाँ देखो इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ क्या है, चोरी चोरा कांड के बारे में देखें तो चोरी चोरा कांड को हम अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, कब हुआ था तो उसके बारे में। केंद्र और राज्य संबंध जो कह सकते हैं आलोचनात्मक जो परीक्षण करना है, व्याख्या करनी है आपको, ठीक है।
केंद्र और राज्य संबंधों की, मतलब कि केंद्र का संबंध क्या होता है, राज्य, इन दोनों का आपस में संबंध क्या है, केंद्र का और राज्य का, उनकी आलोचनात्मक आपको व्याख्या करनी है, ठीक है। उसके बाद में आता है चुनाव आयोग, चुनाव आयोग को पढ़ लेना, उनकी भूमिका क्या होती है उसके बारे में, ठीक है। और लास्ट में बस 1905 के जो बंगाल का विभाजन हुआ था, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, बंगाल का विभाजन और जलियांवाला जो हत्याकांड हुआ था, इस ये ये दो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, ये हर साल पूछता है, शॉर्ट में बनेगा। बाकी इस क्वेश्चन को छोड़ देना, कोई नहीं स्थायी संसद के बारे में, ठीक है। ये क्वेश्चन थे 2022 के एग्जाम के लिए जो मोस्ट इंपोर्टेंट थे पॉलिटी के अंतर्गत। बाकी जो भी क्वेश्चन जो 26 मार्च को आपको पेपर होने वाला है अवध यूनिवर्सिटी वाले, उनकी बात करने वाला हूँ। बाकी होम साइंस का जितने दिन पेपर होगा उससे पहले आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करो, फटाफट अभी सब्सक्राइब करो चैनल को, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।